हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे ब्यूटीफुल indoor Plants के बारे में जिन्हें कि आप गिफ्ट में दे सकते हैं, दिवाली गिफ्ट में या किसी भी शुभ अवसर पे आप इस तरीके के पौधों को दे सकते हैं। ये पौधे जो होते हैं बहुत ही ज़्यादा गुड लक प्लांट्स होते हैं सारे। घर में हमारे जो है पीसफुल माहौल रहता है, सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है, पॉजिटिविटी जो है बहुत ही अच्छे से घर में रहती है और ये हवा को शुद्ध करने वाले पौधे हैं। तो जब भी हम किसी को गिफ्ट देते हैं तो Good Wishes के साथ देते हैं। तो अगर आप इस तरीके के पौधों को किसी को भी गिफ्ट करेंगे तो उनके लिए बहुत ही अच्छा गुड लक होगा। तो चलिए देखते हैं वीडियो में कि वो कौन-कौन से प्लांट्स हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें। सबसे पहला पौधा जो है हमारा वो है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट जो है परमानेंट बहुत ही हार्डी प्लांट है और Good Wishes के लिए ये पौधा बहुत ही अच्छा है। कम केयर में बहुत ही अच्छे से ग्रो होने वाला पौधा है। सेकंड नंबर पे जो हमारा होता है वो है सिंगोनियम। सिंगोनियम भी बहुत ही अच्छा गिफ्ट देने के लिए है क्योंकि आप इस तरीके के जो पौधे हैं बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं साइज़ में और किसी भी छोटे-छोटे पॉट में लगा के दे सकते हैं और देखने में सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो आप जो है सिंगोनियम को भी दे सकते हैं। ये पौधा भी जो है airpurifier plants है, साथ में आप इंडोर बहुत ही ईजिली से रख सकते हैं और सिंगोनियम जो है बहुत ही ज़्यादा इजी टू मेंटेन है। तो गिफ्ट देने के लिए हमारा ये पौधा भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। नेक्स्ट प्लांट जो है हमारा वो है पाम। टेबल पाम के नाम से इसे जानते हैं फ्रेंड्स। देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है और साथ में ये जो है पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करता है। जहाँ पे भी ये रहता है उसके आसपास के जो माहौल रहते हैं बहुत ही ज़्यादा पीसफुल होती है। पाम की जो है एरिका पाम की जो है कई सारी वैरायटी आती हैं, आप कोई भी वैरायटी गिफ्ट में देने के लिए बहुत ही अच्छा है। अगला पौधा जो है हमारा वो है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट भी जो है बहुत ही ज़्यादा बेस्ट indoor प्लांट है और ये गिफ्ट देने के लिए ये पौधा भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है और साथ में इसको भी रूम में रखने से रूम के अंदर फ्रेशनेस बहुत ही ज़्यादा रहती है और ऑक्सीजन रिच प्लांट है। तो जो है आप अगर किसी को गिफ्ट देने के लिए सोच रहे हैं तो स्पाइडर प्लांट भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। अगला पौधा जो है किसी भी शुभ मौके पे किसी को देने के लिए वो है हमारा मनी प्लांट। मनी प्लांट जो है एक गुड लक प्लांट है, शुभ प्लांट है। इसे घर में रखना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है और ये पौधा जो है हमारा इंडोर प्लांट होने के साथ-साथ इसके भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं घर में रखने के। तो जो है आप किसी को गिफ्ट देना चाह रहे हैं तो मनी प्लांट दीजिए फ्रेंड्स। ये पौधा भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि ये देखने में तो खूबसूरत लगता है, साथ में इसको घर में रखने से घर के अंदर पॉजिटिविटी बनी रहती है। ऑक्सीजन रिच प्लांट है, airpurifier plants है और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है। तो आप जो है मनी प्लांट को भी किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। बहुत ही इजी टू मेंटेन है। अगर जो गार्डनिंग करता है वो तो हैंडल कर ही लेगा इस पौधे को और साथ में जो गार्डनिंग नहीं करता है, ये सारे पौधे उस टाइप के हैं कि बहुत ही ईजिली तरीके से ग्रो होने वाले पौधे हैं कम केयर में। नेक्स्ट पौधा जो हमारा वो है जेड प्लांट।
जेट प्लांट भी किसी को गिफ्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा पौधा है फ्रेंड्स। ये जो है एक सेकुलेंट वैरायटी का प्लांट है, कम केयर में बहुत ही अच्छे से ग्रो होने वाला प्लांट है। सबसे अच्छी बात है कि ये गुड लक प्लांट में सबसे ऊपर माने जाने वाला पौधा है। इसे वास्तु के अकॉर्डिंग घर में रखने से घर में सुख शांति समृद्धि सारी चीज़ें बनी रहती हैं। तो Good Wishes के लिए ये पौधा भी हमारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जेट प्लांट को जो है आप बस एक बात का ध्यान देना है कि इसे वहाँ रखना है जहाँ की अच्छे से सनलाइट आए, अगर इंडोर रख रहे हैं तो। तो जो है जेड प्लांट जो है किसी को गिफ्ट देने के लिए बहुत ही अच्छा है। उसके घर में हमेशा सुख शांति समृद्धि ये सारी चीज़ें बनी रहेंगी। दिवाली गिफ्ट देने के लिए एक और बहुत ही ज़्यादा अच्छा पौधा है फ्रेंड्स, वो है हमारा बैम्बू प्लांट। बैम्बू प्लांट भी बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है घर में रखना और वास्तु में जो है इसका बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। उसके अकॉर्डिंग, वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग इस पौधे को जो है घर में रखना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। घर में रखने से जो है पीसफुल माहौल रहता है, आसपास का इन्वायरमेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और इसे बहुत ही ज़्यादा गुड लक मानते हैं लोग। अपने इसे शॉप पे रखते हैं, रेस्टोरेंट, होटल, कहीं भी आप इस पौधे को रख सकते हैं। बहुत ही इजी टू मेंटेन है, तो आप इसे जो है पानी में भी ग्रो कर सकते हैं, सॉइल में भी ग्रो करते हैं। तो गिफ्ट देने के लिए ये पौधा भी हमारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। लास्ट प्लांट्स जो है किसी को शुभ अवसर पे देने के लिए वो है हमारा एलोवेरा। एलोवेरा जो है एक सेकुलेंट वैरायटी का पौधा है फ्रेंड्स, मगर इसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये जो है पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करता है, निगेटिविटी को दूर करता है, साथ में जो है ये एक हर्बल प्लांट है और कम केयर में अच्छे से ग्रो होने वाला पौधा है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इन सारे पौधों में कॉमन क्या है। सबसे अच्छी बात है कि ये सारे पौधे जो है परमानेंट प्लांट है, हार्डी प्लांट है, बहुत ही इजी टू मेंटेन है। कहने का मतलब है अगर जो गार्डनिंग करते हैं वो तो अच्छे से इस पौधे को रख ही सकते हैं और साथ में जो गार्डनिंग नहीं करते हैं उनके लिए भी ये पौधा बहुत ही अच्छा है, क्योंकि बिगनर्स जो होते हैं उनके लिए परमानेंट प्लांट जो होते हैं और कम केयर में ग्रो होने वाले पौधे जो होते हैं वो यही सारे प्लांट है। और सबसे अच्छी बात ये है फ्रेंड्स कि ये प्लांट सारे इंडोर हैं और इनको घर में रखना बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है, शुभ माना जाता है। सारे प्लांट जो होते हैं पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करते हैं, निगेटिविटी को दूर करते हैं। तो किसी को गिफ्ट देने के लिए इससे अच्छा कोई ऑप्शन नहीं है। तो इस दिवाली या किसी भी शुभ अवसर पे जो है इन सारे पौधों को आप गिफ्ट कर सकते हैं। इनमें से कोई भी प्लांट्स आप किसी को दे सकते हैं। ये ज़्यादा महंगे नहीं होते हैं फ्रेंड्स। अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो आपके पास तो होंगे ही होंगे। अगर आप गार्डनिंग नहीं करते हैं तो परचेज करके भी ये प्लांट अपने पास भी रख सकते हैं, किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो हेल्पफुल लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।